नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप कुमार आप सबका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं SBI RD यानी कि recurring deposit के बारे में और जानेंगे कि कैसे आप अपनी छोटी बचत को SBI RD में निवेश करके बचत की शुरुआत कर सकते हैं। वो कहते हैं ना कि बूंद बूंद से सागर बनता है, यह बात बचत पर भी लागू होती है। सो अगर आप भी अपनी छोटी बचत को कहीं निवेश करना चाहते हैं और अपनी बचत पर अच्छा रिटर्न पाना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे आपको कहना चाहूँगा कि SBI RD आपके लिए एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है। आज की वीडियो में हम आपको SBI RD के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, कहीं स्किप ना करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर हम SBI RD की बात करें तो SBI RD की सबसे बड़ी खासियत यह है कि आप इसमें हर महीने पैसा डाल सकते हैं। अगर हम इसमें निवेश की बात करें तो आप मिनिमम सौ रुपये से शुरुआत कर सकते हैं और जैसे जैसे हाथ में पैसा बढ़ता जाए वैसे वैसे आप अपने निवेश को बढ़ा भी सकते हैं। SBI RD में निवेश की कोई ऊपरी सीमा नहीं है, तो आप सौ रुपये से ऊपर जितना चाहे SBI RD में अपनी इनकम के हिसाब से निवेश कर सकते हैं। SBI RD कम से कम बारह महीने यानी कि एक साल के लिए खुलवाई जा सकती है। SBI RD को अधिकतम एक सौ बीस महीने यानी कि दस साल के लिए खुलवाया जा सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसमें आपको लोन की सुविधा भी मिल जाती है। तो अगर आपको कभी भी इमरजेंसी में पैसों की ज़रूरत पड़े तो आप अपने आरडी अकाउंट में जमा राशि का नब्बे फीसदी लोन ले सकते हैं या ओवरड्राफ्ट बनवा सकते हैं। अब जान लेते हैं कि SBI recurring deposit पर आज की डेट में क्या ब्याज मिल रहा है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि SBI RD account पर जो ब्याज दर मिलती है वो एक एफडी के बराबर ही होती है। एक से दो साल की आरडी पर साढ़े पाँच फीसदी आम लोगों के लिए और सीनियर सिटीजन को छः फीसदी ब्याज मिल रहा है। दो साल से तीन सौ चौंसठ दिन की आरडी पर जनरल रेट्स साढ़े पाँच फीसदी और सीनियर सिटीजन को छः फीसदी की रेट ऑफ इंटरेस्ट से ब्याज मिल रहा है। और इसी तरह तीन साल से तीन सौ चौंसठ दिनों की आरडी पर पाँच पॉइंट सात फीसदी आम लोगों के लिए और सीनियर सिटीजन को छः पॉइंट दो फीसदी का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। पाँच से दस साल की आरडी पर आम लोगों के लिए पाँच पॉइंट सात फीसदी और सीनियर सिटीजन की अगर हम बात करें तो इसी टाइम पीरियड के लिए उन्हें साढ़े छः परसेंट ब्याज दर दिया जा रहा है। अगर आप एक सीनियर सिटीजन हैं तो आपको आरडी की तय ब्याज दर से जीरो पॉइंट पचास फीसदी ज़्यादा ब्याज मिलेगा और इसी तरह एसबीआई स्टाफ और एसबीआई पेंशनर्स को भी लागू ब्याज दर से एक फीसदी ज़्यादा ब्याज दिया जाएगा। SBI RD को जरूरत पड़ने पर प्री मैच्योर क्लोज किया जा सकता है, लेकिन ऐसा करने पर आपको पेनल्टी का भुगतान करना होता है और साथ में ब्याज में भी कटौती की जाती है। अगर आप सात दिन से कम वक्त के लिए आरडी रखते हैं तो आपको कोई ब्याज नहीं मिलेगा। इस स्कीम में आपको नॉमिनी का ऑप्शन भी मिल जाता है।
आप किसी भी फैमिली मेम्बर को अपना नॉमिनी बना सकते हैं। इसमें आपको पासबुक की सुविधा भी मिल जाती है। अब जान लेते हैं कि अगर आप किसी कारण से आरडी में मासिक किस्त जमा नहीं कर पाते हैं तो आपको क्या पेनल्टी लगाई जाती है। पाँच साल या इससे कम मैच्योरिटी पीरियड वाले SBI RD पर यह पेनल्टी प्रति सौ रुपये पर डेढ़ रुपये प्रति माह रखी गई है। पाँच साल से ज़्यादा के मैच्योरिटी पीरियड वाले अकाउंट पर पेनल्टी प्रति सौ रुपये पर दो रुपये प्रति माह रखी गई है। अगर आप S B I R D account में तीन या इससे ज़्यादा लगातार किस्तों का डिफ़ॉल्ट करते हैं तो आपको दस रुपये सर्विस चार्ज लगेगा। यह सर्विस चार्ज आपसे अकाउंट की मैच्योरिटी डेट पर लिया जाएगा। अगर आप लगातार छः किस्तों का डिफ़ॉल्ट करते हैं तो आपके आरडी अकाउंट को मैच्योरिटी पीरियड पूरा होने से पहले ही बंद कर दिया जाएगा और आपको आपके बैलेंस अमाउंट का भुगतान कर दिया जाएगा। आप अपने आरडी अकाउंट को एसबीआई की किसी भी ब्रांच में ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। तो ये तो थी जानकारी SBI RD के बारे में। आई होप आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी, लेकिन फिर भी अगर आप SBI RD के बारे में कुछ और जानकारी चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें और इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि ये जानकारी और लोगों तक भी पहुँच सके। अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आ रहे लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी सभी आने वाली वीडियो के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप कोई भी जानकारी मिस ना करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।